कि ऐसा करते हैं कि पहले जो है ना हम लोग रेडी हो जाते हैं बाहर जाने के लिए उसके बाद आप लोग से नीचे जाके कार में और बाते करते हैं नहीं तो फिर लेट हो जाएगा क्योंकि दोनों बच्चे को तयार करना होता है खुद तयार होना होता है तो अभी फटा-फ वाले बेटे को रेडी कर दी और मैं यहां पर रेडी हो गई और अभी बड़ा बेटा को रेडी करना है उसको सूज वगारा पहनाना है और पहना के और फटा-फट निकलेंगे पाहर फिरक सक्षाधस आजी आजीर औम खोच़ाइब दर्या कर सक्षाधस आजीवाइब आजीवाइब तो आजीर आजीरओारा है यजा वो है गवाव तेस्ट आजीर लीगा और चूर सो Ita लीगाईब लगाईब तो आजीर explained हुआ हैं एक एके किया हैं सम्वेरे इस वे इस हैं वाफिर वेे एका मेल हुआ है कर दो अाहत है साइ आह उपाल साइ तो यहां पे सुरिया जो है वो मस्ती कर रहा है दिन कलने के पहले उसको थोड़ा बहुत नीनी भी आ रहा है तो अभी निकलते हैं फटा फट यह लोग तो गाड़ी में सोच आएगा क्यूंकि अंदर एलाओ नहीं होता है बच्चे आप को भी एक परसन जा सकते हैं बच्चे अभी जाने के लिए अंदर तो मैं अके लिए जाओंगी यह लोग गोनो कार में रहेंगे और फिर अभी हम लोग से निकल गए हैं और विजा रहा नीचे कराज में यहां पर देखिये छुटू उटू यहां पर गुद में है और अभी जा नीचे और निकलेंगे और आप सबको भी बाहर का विदर दिखाते हूं कि इतना अच्छा आज का विदर है तो चलिए बने रहे हैं आज का ब्लॉग में और देखते हैं तो फटा फटा भी जा रहा है निकल रहा है घर से कैसे हैं आप सब आप समझे होंगे तो आज का जो बेदर है बहुत ही अच्छा है पाहर का टेंपरेचर जो है अभी जस्ट हम लोग कार में आये हैं नीचे और अभी जा रहे हैं डॉक्टर के पास आज मेरा फोटी फाइब डेज ओवी गायनों के पास एपॉइंटमेंट है वो सब देखेंगे कि सी शेक्शन वगारा स्टीचेज वगारा जो भी है सब पर्फेक्ट है कि नहीं कोई प कौन सी बात को ध्यान रखना है कब एक्सरसाइज शुरू करना है कब कितने दिनों में बाडी जो है पूरी तरह रिकभर हो जाता है तो सब पाते आपसे करेंगे आज का बेदर बहुत ही अच्छा था तो मैं जोची कि आज थोड़ा ब्लॉग करती हूं और बहार थोड़ा ऐक बेटा मेरा एक टार सित भी एक दुएग बेटा मेरा ये तार सित भे एक हम दुसरे तार सित भे यहां पर बैठा हुआ है थे सूर्या से हला ए बड़िवञागं bucket ख्रीबिले करना उना मेर अफी हैं दूण च्रूर आटख को धीम На तर रम सूर्या जीए ख्ञाटियो कि अवी आज का वेदर इखाते हैं अभी हहां पर थोड़ाई सा गाड़ी श्रौाफ गड़ और आप सबसे बाते करने लगे तो चलिए मिलते हैं और एग और और बहार करना जारा दिखाते हैं अज कितनी धंडी के बाद जो है आज का वेदर मस्त है देखने लाइक है आज का तो इतना खुस है कि अब जो है समर आने वाला है तो चलिए बने रहिए मेरे साथ हो देखिए अभी का यहां देखिए रोड का जो नजारा दिख रहा है कुछ दिन पहले वाले ब्लॉग में देखे होंगे कि साइट साइट पूरा स्नू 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 बट अभी जो स्नू है वो पूरा पिघलना चालू हो चुका है देखिए यहां पे यह जो रोड पे पानी दिख रहा है और अभी जो है रोड पे जादा दर रोड जो है वो क्लियर दिख रहे हैं बट कहीं जहां पे ऐसा गढ़ा साइड है वहां पे जो स्नौ है अभी नहीं पिखला है बट दीरे दीरे अभी गर्मी स्टार्ट होगी तो एक से दो दिन में पिखल जाएगा तो यहां पर अभी हम लोग हाईवे पर आचुके हैं और अभी यहां से मेरे घर से हार्ली 50 मिनट का है डॉक्टर का यह क्लिनिक तो यहां पर देखें मैं अपने क्लिनिक में आ गई हूँ यहां साउटेल यह क्लिनिक है तो यहां पे अभी आ गई हूँ उतर गई हूँ और अभी चलते हैं अंदर क्या-क्या प्रॉसेस होता है देखते हैं कर दो अभी कार से निकलते हैं और मैं जाओंगी सिर्फ मेरा दोनों बेटा और हस्बें कार में ही रहेंगे क्योंकि बच्चे जो है अंदर इलाओ नहीं करते हैं बच्चे लोग को यहां पे देखे जैसे ही मैं उतरने लगी चोटू महराज उठके रोने लगे तो यहां पे आगे लेके बैठ गया है क्योंकि कार सीट के साथ आगे नहीं एड़ेस्ट होगा तो और पिछे स्पेस ही नहीं है दोनों कार सीट रखा जाता है तो बीज में थोड़े से स्पेस बचता है तो और देखिए एक जनाब यहां पे सो रहे हैं और अंदर जाने के पहले अभी हैं अब भी जगा पर्ट ही एट में सुआगा उपकलशारी हैं 10 तो बता है ंदर जाय तो अब ही मैं जा उंगी अंदर अंदर जहाँ लोगी स्टेर्स लूँगी नहीं तो लिप्ट अगर खाली रहा फटाक से आएगा तो लेकर जाओंगी उपर अभी मैं ले ली हूँ ले ली हूँ ले अंदर आ गई और उपर जाते हैं और दिखाते हैं चेक इन करेंगे वहां और क्या-क्या प्रोसेस होता है वो सारे चीज दो है आ और यहां पर अभी in करूंगी यहां पर जो फरंट डेश्क दीख लाएξ यहां पर खाली इसपेश है यह सारे चेर बगएर रखे हुए है यहां पर सारे लोग आते हैं बैठते हैं जिनका अपॉंट मिंथ है और वहां पर चेकिन करना रहता है तो अभी मैं जा रही यहाँ पे चेक एन करने के लिए फॉर्म मिल चुक है इस सिर्फ साइन करना होता है और सब्मिट करोंगी हैं पे और यह जो फॉर्म देख रहे हैं यह डॉक्टर से मिलने के पहले का फॉर्म है यह इतना एक्जाम में पेपर नहीं आएगा जितना यहां पर कि आपको ऐसा अपना पढ़ाई का दिन याद आ जाएगा नहीं तो अभी पढ़ रहे होंगे तो वो दिन जादा अच्छा लएगा यह कोशन अंसर देने में अभी इतना सारा कुशन पुछेंगे उसको आधा घंटा जो है ना पूरा फॉर्म को फिल करने में लगेगा पटा यहां पर यह सारे लोग बैठे हुए जिनका जिनका एपॉइंटमेंट है तो अभी मैं यहां पर वेट कर रही हूं नर्स आएगी तो मैं जाओंगे अंदर पहले फाइफ से फाइफ टू टेन मिनट नर्स से मीटिंग होता है उसके बाद डॉक्टर से मिलेंगे तो अभी नर्स से बातं होती है और यहां पर हла और हम प्रेग्न्सिंजर के टायम में आयन लेहल बहुत कंथा तो अभी तो मेडिसीन ले रहे हुग आयन का और तो वही ज़स चेक अप कर रहे हैं कि मेरे नेर को मेडिसीन ले नहीं य Tai हम और मेडिसान है肯ा quantitative vocation, MSHS, स्बतहशा है और यूएस में क्या होता है जब भी आपको डॉक्टर से पॉइंटमेंट है किसी भी चीज का बच्चा हो या बड़ा हो तो आपको एक छोटा साथ ये केविन देते हैं जिसमें आप रुको रहो जितने देर डॉक्टर जितने देर में आती है जितने देर में आपको बाते करना ह तो आपको उतने देर के लिए यह जो रूम है वाप आपके लिए है प्रस्नल इसमें और कोई नहीं आएगा सिर्पाप रहोगे और डॉक्टर या नर्स एलाव रहे हैं अंदर तो यह देखिए छोटा सा रूम है जहां पर एक छोटा सा वेड है जहां पर डॉक्टर को कुछ चेक वगरा करना है तो करते हैं तो यह रहा फुली रूम यहां का जो की नॉर्मल यह फैसलिटी देते हैं सभी को तो यहां पर देखिए मेरा एक गाउन रखा हुआ है मुझे नर्स ने ऐसा बताया कि मेरे को अंड्रेस अप होके यह ड्रेस पहनना है क्योंकि अच्छे से अभी जो है ना वह देखेगी और फिर आगे देखते हैं क्या क्या बताती है अच्छा से रीकृबरी हुआ है यहां पर देखिए मैं फुली ड्रेश अप हो गई हूं और यहां पर ड्रेस पहोंकि और बैठोंगी 5 मिनट वेट करोंगी या एक मिनट वेट करोंगी यह तो और डॉक्तर से मिलने के बाद अभी जु है डॉक्तर के पास जानी जा कि खुष क्या है तब ही वो बता पाएं कि मैं एक्सरसाइज सुरू करूंगी या नहीं करूंगी तो finally I am very happy कि डॉक्टर ने ये बोला कि आपका जो सी सेक्षन एरिया है वो फुली तरह से रिकवर हो चुका है तो आप जो है एक्सरसाइज कर सकते हैं किसी भी तरह का चाहे आप बट धीरे-ध स्टार्ट करना है अज गया है और पूरा दो घंट एक्सरसाइज कर डाले तो ऐसा नहीं करना है अभी दीरे-दीरे बोली है डॉक्टर कि आप कर सकते हो क्योंकि अभी क्या हुआ है कि प्रिग्नेंसी के बाद जो है पीट का टमी का जो एडिया है मेरा भी भी लग रहा है क चेफकि में कर पाँगी आगे इस्ट तो फाइनली मैं कर सकती की हूँ और आज से मैं constitutes email ऑजाद मैं अजह फीरेरसाइजिया है टान्योंकि लिए तो आज और के लिए तो आज से नहीं यहाज तो अभी फोर शॉरोड को झुका है तो आज से मेरा जो है टबी थालो कि मेरा तंबी बहुत ही ऐसा ब्लॉटिंग ब्लॉटिंग सा लग रहा है बहुत बढ़ा जा लग रहा है मैं 6 मंथ फिर से प्रिग्निंट हो गहीं तो फाइनली कल से मैं एक्सरसाइज थोड़ा बहुत धीरे-धीरे कल से सा 5-10 मिनट करके स्टार्ट करूगी तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं बाहर का दिखाती हूं बाहर का अज बेदर और फड़ा बहुत opioid मशती करेंगे उसका ब्लॉट जलीए फीर मिलते हैं बाहर शंण लाइक के साथ बहुत दिनों के बाद जो है न ऐसा बैदर यह है जो 6 मंथ ट leads 901 बसीच्ट के सा थे इसा मामांने चोटा वाला को तो अभी बाहर कोई इंटरेश नहीं है बस वो मस्ती में अपना कारसी पे बैठा रहेगा तो अभी यहां पे मेरा पूरा काम हॉस्पिटल का सारा जितना भी काम था सब डन हो चुका है अब निकलते हैं बाहर और बाहर जाके मिलते हैं मेरा दोनों बेटा इंतजार कर रहा है या सू रहा है वो तो जाने के बाद पता चलेगा तो चलते हैं और मिलते हैं दोनों से दोनों क्या कर रहे है माराज और तो यहां भी हम नीचे आ चुके हैं वहां पे देखिए वहां मेरा कार है अभी मैं वहां पे जा रही हूं और दे इसको पिछावले सीट पर एक दो अभी हम लोग ऑस्पिटल से निकल चुके हैं और जा रहे हैं यहां पास में ही लेक है एक मियट के दूरी पे है और कार से और यह पे पहुचके वहां पे लेक के पूरे एरिया में लेक बर्फ बना हुआ है उस पे लोग वॉक करते हैं खेलते हैं कैम्पिंग वगरा भी करते हैं और आइस फिसिंग करते हैं तो आइस फिस्फिसिंग करते हुए अगर कोई दीखता है वहाँ पे तो उसका वीडियो ज viral बनाओँगी और दिखाओंगी आप सब को कि कैसे यहां पर आइस फिसिंग करते हैं बट यह वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा था वो लेक वाला वीडियो मिला के तो मैंने यहां पर रिसाइट करा कि यह वीडियो जो है अकेला डाल देती हूं और लेक वाला वीडियो जो है वो अगले वीडियो में डालूंगी आई होप आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा और आप जो है वीडियो देखें जुआए कर पाएं होगे तो आज का ब्लॉगिंग जो है यहाँ पर ही स्टॉप करती हूँ संसेट के साथ देखिए यहाँ पर संसेट भी हो रहा है मेरा व्लॉगिंग भी खतम कर रही हूँ मैं यहाँ पर ही तो फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में तब तक के लिए बाबाए टेक केर सी यू सून